गुड मॉर्निंग टू आल, वेलकम टू TSN स्कूल, हम पढ़ रहे हैं कक्षा नौवी हिंदी व्याकरन का पाठेकर, आज हम आपकी पाठे पुस्तक में लेखन वाले भाग से अनुचेत लेखन के बारे में पढ़ेंगे, अनुचेत लेखन क्या होता है, अनुचेत लेखन हो आकॉर्डिंग कही जाए, और उसका छोटा रूप, यानि एक पैरेग्राफ में उस टॉपिक के उपर सारी बात लिखी जाए, उसे अनुचेत कहा जाता है, ठीके, अनुचेत क्या है, किसी एक विचार या भाव पर लिखा गया वाक्य समू, वाक्य समू, मतलब छोटे छो चोटे चोटे वाक्यों का जो समू होगा, और किसी एक भाव या विचार पर, यानि कोई एक टॉपिक आपको दे दिया जाएगा, उस टॉपिक पर ही आपको वो अनुचेत लिखना है, उसे अनुचेत कहते हैं, ठीके, उसके बार है, किसी भाव या विचार को अपने शेद क्यालाता है इसमें निभन में किसी विशेद से संबंदित तथ्यों विचारों सामगरी को क्रम बद और विवस्ति तुरूप से अलग-अलग अनुशेदों में विभक्त करके प्रस्तुद किया जाता है ठीक है इसमें क्या है कि आपको जो भी आपको टॉपिक दिया ग लिखकर आप उस जो आपको विशेद दिया गया है उसके आधार पर आप उसे समझा सकते हैं लेकिन ये जो सुक्तियां कहावात इसको आप कहानी की रूप में न लिखें एक दो लाइन में लिखकर उसको फिनिश कर दें इसके बाद आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो अनुछेद में जो भी शब्द सीमा दी गई है उसका विशेद ध्यान रखें शब्द सीमा का विशेद ध्यान रखें किस प्रकार आपको अनुछेद लिखना है अगर आपके शब्दों की सीमा अस्ती से सौ शब्दों की है तो आपको उसी आधार पर उस पेरेग्राफ को लिखना है पूरे विश्य वस्तु का निचोड उसी शब्दों में आ जाना चाहिए उसका आकार बड़ा नहीं होना चाहिए सिमी शब्दों में ही आपका उसको प्रियोग करना है इसके बाद है आपका भाशा शैली है वो सरल सरस और प्रभाव मही हो अनामशक विस्तार नही कैसे करेंगे कम शब्दों में करेंगे कहानी के रूप में आपको इनको नहीं लिखना है वाकिय छोटे-छोटे होने चाहिए सार गर्वित यानि टूदा पॉइंट आपको बात करनी है इसके बाद जो भी आप निभन में पहले उपसंहार या भूमी का निशकर्ष लिखते करेंगे फिर उसका जो निशकर्ष होता है उसका एक अलग पैरेग्राफ यानि तीन चार पैरेग्राफ में आप निभन्द की रचना करते हैं लेकिन अनुछेद में आपको एक ही पैरेग्राफ के अंतरगत पूरी बातों का समावेश करना है अनुछेद भले ही सीमी शब् पूर्टेंट बाते हैं जो भी इंपॉर्टेंट लाइन है जैसे चार लाइन है तो उसको एक लाइन में संक्षेच्ट रूप में किस प्रकार लिख सके अपको अनुछेद की रचना करनी है अनुछेद लिखते समय आप इस कबीर का जो दो है सार सार गही गए ठोधा दई उड़ाये मतलब सारां सारां की गाता है सार गर्भित बातों का समावेश होना प्रस्तुति करन לת्र के डेड नंबर और भाषा का है प्रसुति करन के दो नंबर और भाषा के भी दो नंबर इस प्रकार आपका जो अनुछिर है वो छे नंबर का आपकी जो प्रश्म पत्र है उसमें आएगा अब यहां पर कुछ उधारन दिये गए हैं जैसे यूगों का देश के प्रती कर्तव्य एक है दिल्ली की बदलती तस्वीर और एक है आपका कंप्यूटर हम कंप्यूटर की बारे में पढ़ते हैं देखो अनुछिद में कुछ तो आधूनिक विश्य हो सकते हैं कुछ नैतिक मुल्यर आदर्श के विश्य हो सकते हैं कुछ सुक्ति परक भी हो सकते हैं सुक्ति परक जैसे करत करत अभ्यास जड्मती हो सुजान ठीक है इस प्रकार के मन के हारे हार हैं मन के जीते जीत इस प्रकार के सुक्ति परक विश्य भी आपके अनुशेद में सम्मिलित हो सकते है विध्यार्ती जीवन के बारे में हो सकता है, राष्ट के बारे में हो सकता है, सामाजिक वे राष्टी ता के बारे में हो सकता है, परियावना और प्रकर्ती के बारे में हो सकता है, विज्ञान के बारे में हो सकता है, खेलों के बारे में इसका विशे हो सकता है, इसके अलाव भारत में कंप्यूटर का उपियोग और दैनिक जीवन में कंप्यूटर अब सबसे पहले, कंप्यूटर किया है, वै授निक रेगे में, कंप्यूटर मानव के लिए कलप्रक्ष सिद्ध हुआ है। दुनिया के किसी भी कौने में बैठा व्यक्ति इंटरनेट के माध्यम से किसी से भी मिल सकता है। वह कार्य जिसे करने के लिए ना जाने कितने पुस्तकालों की यात्रा करनी पड़ती थी एक बटन दबा कर कंप्य क्कूटर के माध्यम से किया जा सकता है। यह कंप्यूटर के बारे में अब भारत में कंप्यूटर का कंप्यूटर जीवन के हर शेत्र में मदद करता है। जैसे जिकिसण, मनोरंचन, गान्ना, खेल, शिक्षा, आदि कोई भी शेत्र इससे अच्छूता नहीं है। हना drive नहीं है जो computer के touch में ना हो computer के लाब भी हैं तता हानिया भी computer ने अनेक लोगों का रोजगार चीना है वह है अनेक व्यक्तियों का काम अकेला कर लेता है, कंप्यूटर पर लगाता काम करते रहने से आँखों पर दबाव पड़ता है, बच्चे एका की प्रवर्थी एका की प्रवर्थी मतलब अकेले पन में रहना उनको जादा अच्छा लग रहा है कंप्यूटर का प्रयोग आउशक्ता अनुसार करने पर ये वर्दान सिद्ध हो सकता है अगर आप बिना समय को व्यर्थ किये, अगर अपनी आउशक्ता की आधाल पर ये अगर कंप्यूटर का प्रयोग करते हैं वर्दान है लेकिन अगर हर समय हर चीज में आप अगर computer का प्रयोग करेंगे तो वो आपके लिए क्या हो सकता है आपको एकाखी प्रवर्तिका बना देता है इसके बाद देखो जो सुक्ति परक है उसमें हम देखते हैं जिसे मन के हारे हार है मन के जीते जीत अब इसमें इसका अनुशेत पड़ते हैं मनुशे का मन ही उसे बलवान बनाता है और वही कायर मनुशे के दो पक्ष कौन से हो गए एक तो मनुशे का मन उसको बलवान बनाता है और दूसरा कायर मनुशे तब तक हारता नहीं है जब तक उसका मन सबल हो सबल मतलब शक्तिशाली हो शरी कि वे इच्छा शक्ति नहीं है जो उसे विजय दिला सके मन की शुद्रता को जीत कर ही अर्जुन अजय बना था शरीर की शक्ति सीमित है परन तो मन की शक्ति असीम है मतलब मन जो सोचता है वो असीम बिना सीमा के सोच सकता है प्रबल इच्छा शक्ति और द्रण निश्य से म मन को जीत लिया तो आप इस संसार को जी सकते हैं किसी भी कारे की सफलता के लिए साधनों की अपेक्षा मनोबल की अधिक आउशक्ता होती है जै पराजे सुक दुख लाभानी ये सब मन की कलपनाए हैं मनोविज्ञान में मन की शक्ति के सहरे दूसरों को पूरी तरह वशिब इसको अपने वश में कर सकता है अगर आपका मन आपके वश में है तो सारा संसार सारी दुनिया आपके वश में हो सकते हैं मृत्यों से जुडते जूजने का उस्साह संकट में धैरे तता दुख के समय साहस मनोबल से ही मिलता है ये सब क्या है मन मन की हारे हार अगर आपका म जीत गया तो आप पूरे संसार को जीत सकते हैं इस प्रकार ये जो अनुछेद हैं अलग-अलग पेरग्राफ अलग-अलग विश्यों की आधार पर दिये गए हैं जैसे परहित सरिस धर्म नहीं भाई यानी दूसरों की भलाई करना क्या है सबसे बड़ा धर्म है इस प्रकार आपको सुत्तियों के आधार पर भी अनुछेद की रचना करने को मिल सकते हैं धन्यवाद